पर देख्टोप एन और कॉम्प्यूटर फेरिफेर्स सु लेट स्टाट परस्ट फॉल स्ट वूल डिस्केस वोट इस डेख्सटप डेख्सटॉप क्या होता है विद इस्टॉट इस्टॉप जैसे हैं आप सिस्टम को आउन करते हो जो भी आपके सामने फिर्स स्क्रीन आती ह उसको desktop कहा जाता है, it is very helpful to use files or to store files, folder, application, shortcut to your computer and small pictures known as icon, आप देखिये, यह जो यह बने हुए है, फिगर्स यह क्या है, यह सब icons है, जिसमें यह arrow बना हुआ है, blue color का, इसको shortcut कहते हैं, और बाकी सब जितने भी हैं, यह सब icons है, this is shortcut, this one also, this is also shortcut and these are icons, now this is, this PC and recycle bin is very common in every computer, आपको यह दोनों चीज़ें मिल ही जाएंगी, this PC में क्या होता है, this PC में सारी disk वगेरा होती है, conceive drive है, और जो भी folders वगेरा है, वो सब इसमें mention होते हैं, और recycle bin, जैसे हमारे घर में dustbin का काम होता है, उसमें हम जितने भी waste paper हैं, वो use करते हैं, उसी तरह से dustbin में भी, recycle bin में भी हम जितने भी files होती हैं, जितने files हम delete करते हैं, वो सारी recycle bin, यह जो बार दिख रहा है, आपको नीचे black color का, इसको कहते हैं हम task bar, और इसको यह जो window बनी हुई है, इसको बोलते हैं हम start button, जो करते हैं, तो हम यहाँ पर देखते हैं, बहुत सारे files और folders, और यहाँ पर अगर हम type करें, तो जो भी हम type कर आगिया, अगर हमें search करना है particular app को, या particular किसी file को, तो हम उसको find कर लेंगे, और this is also known as system tray, जहाँ पर यह time और date, सब कुछ mention होता है, इसको हम system tray कहते हैं, now we will learn how to change the background of desktop, यह जो background है, suppose हमें यह पसंद नहीं है, अगर हम change करना चाते हैं इस background को, तो हम just क्या करेंगे, जो भी blank area होगा desktop का, उस पर right click करेंगे, personalize पर जाएंगे, we will select anyone, मैंने यह umbrella लिया, select हो गया, then close, तो अब हमाना जो desktop हो गया, वो change हो चुका है background, और इसमें आप, बस it's all about the desktop, thank you